अश्कार अंतिम बाजी में आपका स्वागत है दिली स्टूडियोस से मैं हूँ इरभट मेरे साथ मेरे सहयोगी डिल्पी है और डिल्पी आज ऐसा लग रहा है कि सारे लोग जो भी ट्रेड करते हैं मार्केट में वो वैलेंटाइन्स दे मना रहा है किसी का ध्यार नहीं है और यह ना के वहले छोटे शेर वैलेंटाइन से जुड़े होई शेर बलकि बड़े शेर वह भी वैलेंटाइन डे के पूरी तरह से मूड़ में दिख रहा है और यही डाटा भी कम से कम इंडिकेट कर रहा है आज मार्केट पूरी तरह से कारोबार करत ना ही स्तास्य से पच्छास करी रेंज को ब्रेक कर रहे हैं तो यह इंपॉर्टेंट चीज है आज IT को छोड़ फार्मा उपर आ है आईटी को छोड़ जाता सेक्टर्स में दबाव है या फिर यह करें कि हलकी मुनाफ़ा वसूली है क्योंकि बजार इस जगे पर आके कुछ प अभी जो विदानता के नंबर आए है उसने भी और प्रेशर बनाया तो इस पर थोड़ा सा दबाव आपको और बढ़ता हूँ दिख सकता है और पांच फ़ी इंपॉर्टेंट चीज इनके नंबर अभी आने है उसमें नैसले जो कि कल आए का नंबर आज ही आने है इस पर अपने ज़र रख सकते हैं इन दोनों का भी इंपक्ट क्योंकि अपने सेक्टर के दिगज कंपनी है तो जूरूर पढ़ता हूँ दिखेगा बिल्कुल एक निपी कुछ तक ना मार्केट आज जो इंडिकेशन है आप देखिए इसे कुछ तक थोड़ा सा जिसे कहता है ना कि आपके दो तीन बड़ी इवेंट्स निकल गया अर्विया की पोविसी थी बजट था वो सब निकल गया अगला बड़ा ट्रिगर है वो चुनाओ के नतीजे है इसमें थोड़ा सा वाकत है अब क्यों फिर अग्रेसिवली इस समय आप ज्यादा यूनो इस समय आप यह सबसे ज्यादा फ्रस्टेटिंग पीरिए होता है कि किसी एक तरफ अगर जाता है मार्केट, स्विंग लेता है चाहे नीचे की तरफ ही हो या तो उपर की तरफ तो उसमें क्या होता है कि आपको बहुत सारी उपरचुनिटीज मिल जाते है इसमें ट्रेट करने वाला भ वे गुपता से बाचित करेंगे लेकिन एक बार डेरिवेटिव का डाटा देखें जो यहीं इंडिकेट कर रहा है कि मार्केट में अभी भी रेंजबॉंट कामी रहेगा यह निफ्टी का ट्रेंड है पूरी तरह से सीमी धारे के अंदर कामकाज होता है बैंक निफ्टी द और शेर भी निकालें जहां पर ताज़ा खरिदारी और विक्वाली हो रही है उसमें अब देखेंगे अच एडिएजी के शेर के अंदर कुछ मोमेंटम है रिलाइंस कुछ चल रहा है यह शेर के अंदर खरिदारी लेकिन जहां पे प्रॉफिट बुकिंग आफे शेर काफ और हरी समझेंगे कि इस समय फंडमेंटल विक्या है हरी शुक्रिया समय देने के लिए विक आपका भी शुक्रिया मार्केट में इस समय करना का चाहिए एक ट्रेडर की सोच क्या होनी चाहिए हरी देखिए I think ये एक बहुत ही जैसे मैं कहूंगा एक लाकलिस्टर मार्केट है और आप आप देखिए सुबर से शायद निफ्टी प्राबली एक 10-15 पॉइंट के रेंज में घूम रहा है तो I don't think you know as a trader आपको कोई खास लीवे मिलने वाला है मेरे खाल से if you are a trader आपको थोड़ा वेट करना चाहिए I think there should be some kind of a decisive direction 50-100 points के direction मिलेगा शायद से we could see a small correction of 50-100 points मेरे खाल से you should use those lower levels to enter and start buying in the market मेरे मैं नहीं मांद हो कि market में कोई underlying trend में change हुए मुझे तो अब भी market strong लग रहा है यह तिंग शायद से जो हीट है वो जाने तो एक 500-100 points के correction आएगा निफ्टी में उसके बात करीच सकते हैं बेलकुल चलिए आपने in fact यह जो बात कही कि हो सकता है 500-100 points का swing मार्केट किसी एक तरफ ले इस पर बात करते हैं मानस जैसवाल हमार साथ जुड़े हैं उनसे बात करते हैं मानस शुक्रिया हमार साथ इस बात्शीत में शामिल होने के लिए अब यूनो यह जो swing जिसकी अब हरी बात कर रहे थे I think इसी का इंतजार है भी market को क्योंकि यह इस तरह का दाइरे में रहने वाला लेकिन स्टॉक स्पेसिफिक बेसिस पे अगर आप देखें तो वॉलेटाइल मार्केट इससे नैविगेट करना थोड़ा डिफिकल्ट हो जाता है कई बात्रेडर के लिए देखिए मेरा समझने यह है कि जो पिछले करीब साता ट्रेडिंग से हम ट्रेंड देख रहे हैं वो एक रैली के बाद एक साइडवेस करेक्शन कर ट्रेंड है और 8800 के उपर डेफिरिटली वहाँ पर थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग आ रहा है जो कि 89,60 के आसपास है तो बिल्कुल करेंट डेवल्स पर निफ्टी पर खरीदारी करें और अपने स्टॉप क्लॉस दे रहा है तो आपको बिल्कुल स्टॉक स्पेसिफिक हो जाना चाहिए कुछ एक स्टॉक साथ चल रहे हैं उस पर समस्ते करना का चाहिए MMTC आज काई दिनों बात फिर से शेर चलता हूँ दिख रहा है यह करीश पांच परसंट अभी उपर है एक बार विवेक इसका चार्ट देखिए यह कैरी करने वाला शेर है या फिर मोमेंटम अभी फिजल आउट कर देगा कर देगा इंपी जी मुझे लगता है इस चार्ट पर देखिए मुझे को होल्ड करें अगर कर लेते हैं तो स्टॉप लॉस क्या रख लें इसका बिल्कुल होल्ड कर सकते हैं जरूर हमने पिछले करीब तीन से चार हफते में एक करेक्शन देखा है बट वो करेक्शन एक अच्छी रैली के बाद देखने को मिला है 73 रूपीज जो पिछले हाइस थे उसको टार्गेट सेट करके चले और 62 रूपीज के नीचे अपना स्टॉप लोस लगा है चली तो 62 के नीचे आपको अपना स्टॉप लोस रखना चाहिए खैर चली एक बार एक काम करते हैं एने सी के कैश के गेनर्स को देखते हैं जहां पर आज रूजान कुछ एक स्टॉक्स में अच्छा देखने को मिला है जहां पर सुबह से सस्टेन भी कर रहा है ट्रेंड तो सुबह ही हमने देखा था आज जीवी के पावर पर अच्छा रूजान था ही अभी भी होल कर रहा है करीब साढ़े-दस परसेंट ऊपर ट्रिगर यहां पर जो मुंबई का नया एरपोर्ट है उसकी बोली इन्होंने देखा था अब आला की थोड़ा सा वह सॉफ्ट होते हुए लेकिन जीवी के पावर और जैक आप इस पर मानस क्या ट्रेट करना चाहिए देखे जीवी के पावर की जाद अब बात है एक इन्वर्स हेरें शोलर पैटन दिखता है जिसका जो नेकलाइन है वो करीब 7 रुपए 75 पैसे के आसपास है तो जो ओरल पैटन है वो तो पॉजिटिव लगता है हलाकि आज इंट्रेटिक सेशन में हमने हाई लेवल पे थो दिदारी करनी चाहिए 6 रुपीज 30 पैसा एक स्ट्रॉंग सपोर्ट है क्योंकि वो 200 तिनों का मूइंग एवरेज है तो उसके नीचे प्रेस्ट आप लॉस रखे हरी इस पर रियल एस्टेट कंपरिस में क्या करना चाहिए क्योंकि बजट से ठीक पहले उमीद में था कि ब अभी भी वीक लगता आपको इस सेक्टर क्योंकि बजट का बहुत बड़ा फोकेस अफोरडबल हाउसिंग पर रहा है मैं मानता हूं कि इन कंपरीज का प्रॉस्पेट्स काफी अच्छा है पर मैं मानता हूं कि ओवरॉल जो रिल इस सेक्टर है इन अच्छा मीडियम टू लॉंग टू बनता है पर जैसे आपने सही का शौ्टर में तो कहना बहुत मुश्किल है शायद से प्रेजर हो सकता है विवेक इस बीच मैक्स इंडिया इस पर क्या व्यू है आपका मैक्स इंडिया चार्ड पर काफी अच्छा है 152 के ओपर डेली चार्ड से ब्रेक आउट हुआ था मुझे लगता है यहां से 168 तक का लेवल देखा जा सकता है इस पर पाई ऑन डिप्स की रन्लिती रखने चाहिए 157 से लेकर 157.50 की रेंज में बाई करें 152 के स्टॉपलो है कि शार हो सकता है मिसाइल के लिए इनको एक उच्छी एक और मिल जाए यह जो सड़न स्पाई का बारा बजे के आसपास देख रहे हैं यह सोर्स बिस्ट इंफरमेशन आई थी उसके बार एक मूव आ है लेकिन फिजल आउट खत्रम हो चुका है अभी ओल्मोस्ट एकरी 15 कि गिरावट पे है इस शेर का स्ट्रक्चर के अलाओ कर रहा है खबर की वेट तो हम कर सकते हैं लेकिन अगर स्ट्रक्चर भी अलाओ करेगा वेट करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए देखिए 1200 रुपए से हम स्टॉक में लगातार हाय टॉप सायर बाटन बनते हुए देख रहे हैं और इस बीच में जब भी स्टॉक में कर्रेक्चन आया है तो स्टॉक ने 50-0 के मूविंग एवरेज पर सपोर्ट लेने के बाद एक नया हाई बनाया है सातार ट्रेडिंग सेशन में जरूर हमने प्रॉफिट बॉकिंग हाय लेवल से देखिए बट मैं समझता हूं जब तक 50-day मूविंग एवरेज के ऊपर स्टॉक ट्रेट कर रहा है बिल्कुल बने रहना चाहिए आई थिंग आप 1450 का स्टॉक रखे बने रहे हैं स्टॉक मे जो क्योंकि जो मीडियम लॉंग ट्रेंड है वो बहुत ही क्लियर पॉजिटिव दिखता है और आप उमीद कर सकते हैं कि 1620 के लेवल भी आने वाले टाइम में ब्रेक होंगे और 1710 से लेकर 1725 तर किस तर देखने को मिल सकते हैं तो मेरी राय में तो गिरावाट पर खरीदा बिकोज इंडेक्स को अब देखेंगे तो खास एक्शन है नहीं पांचे पॉइंट नीचे एट सेवन नाइट पर लेकिन आर्ली गेनर्स को अब देखें यहां पर देखिए जैसे आइडिया है इसने पिछले एक गंटे में अच्छा मू दिया है इन फेक पुरा टलेकॉम स्पेस देखें भारती एटल ने अच्छा मू दिया है और रिलाइंस दो परसेंट उपर है गेल पर सवा दो परसेंट का मू है आइडिया और भारती में यह जो गेन है हरी इसे प्ले किस तरह से करना चाहिए बिकोज इन इफ लोकेडिट फंडमेंटली तो वो कंसर्स अभ और जो जब से वोड़फोन के मर्जर का बात शुरू आता है यह स्टी फाइडिया का सवाल है रैली हो चुक है यूशुड आइदर बिल शॉट पोजिशन और स्टार्ट बाइंग बुट आप्शन अस पर आइडिया इस कंसर्ण जहां तक भारती का सवाल है मैं मानतू कि काफी स्ट्रॉंग लग रहे हैं इसका बहुत स्ट्रॉंग वॉल्यूम के साथ अच्छी बढ़ात आते हूं देखी है आप इसका डिलिवरी पोजिशन तो देखेंगे आपको ज्यादा बहले नहीं देखेगा इसके अंदर लेकिन इसका पोजिशनल ट्रेड जो जिनुन के पास भी है उन्होंने ऑप्शन में भी काफी स्टॉंग बाई किया है आप इसकी कॉल देख सकते हैं कि अभी करीब 370 के आस पास चल रहा है इसकी जो ऑप्शन ट्रेड जो एक्टिव हुई है वो 380-390 यहां पर भी ताजा खरिदारी आती हूं दिखे तो इसका मतलब यह ह प्रोच भी दे रही है शेयर के अंदर तो बने रह सकते हैं जैसे अभार अभी हमको अहरी भी बिता रहे हैं कि शेयर के थोड़ा सध्यान देनी के जूरत है फटाउट से देख लेते हैं और कुछ ऐसे शेयर जहां पर आज अच्छा मूव देखने को मिल रहा है उसमें गो काफी पॉजिटिव है 1560 से लेकर 1570 की देंज काफी इंपॉर्टेंट सपोर्ट रेंज थी जहांसे बांस बैक देखने को बिला है 1580 के उपर शॉट टर्म चार्ट में डवल बाटम फॉरमेशन से उपर का ब्रेक आउट दिया है सोला सो बीस तक के टार्गेट की पॉसिबिटी है बीटी एश्टी कर सकते हैं लेकिन बाई उन डिप्स की रणिती रखें 1590 के आसपास मिलता है तो इसको ओर नाइट लेके जाए 1620 तक के टार्गेट के लिए लिए बिलकुल मानस कमिंग बैक तो आपने शुरुआत में कह कर सकते हैं यानि इंडेक्स को 8960 तक उस पर बैट करें यह कोई दो सॉक्स आप बता सकते हैं जो आपको लग रहा है कि यहां से लिकर 8960 तक के मूव में मेजरली पार्टिसिपेट करेंगे देखिए मेरा समझने यह है कि यहां से अगर 8960 तक निफ्टी को जाना है तो उसमें बैंक निफ्टी का पार्टिसिपेशन जरूर रहेगा तो उस तरह से अगर देखे तो प्राइविट बैंकिंग में काफी स्टॉक्स ऐसे हैं जो चार्ट पे अच्छे लगते हैं चाहे आई से बैंक हो और इन बैंक में अगर एक स्टॉक्स चूज करना होगा तो मैं आई से बैंक चूज करूँगा क्योंकि तीन चार्ट ट्रेडिंग सेशन में हमने करेक्शन देख लिया है लोगर लेवल पे 220 से 275 तक बड़ा सपोर्ट दिखता है तो यहां पर खरीधारी कर है 270 रुपए की नीचे स्टॉप लगा है मैं समस्तों कि 298 के लेवल सो बिल्कुल आई से इसे बैंक में टेस्ट हो सकते हैं और अगर दूसरे स्टॉक अगर एक चूज करना होगा तो मैं टेलिकॉम स्पेस से भारती एटल चूज करूँगा क्योंकि भारती और आईडिया दोनों के चार्स अच्छे लगते हैं भारती में मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि एक शार्प अम्बूव अवा आना से ही है जुसमें 385 तक के लेवल भारती एटल टेस्ट कर सकता है तो यहाँ पर भी खरीजारी करने की सिला रहेगी 359 के स्टॉप लोस लगा जाए जाएंग पूछेंगे सवाल के एक्सपर्ट का व्यू का है इसमें लेकिन सरकारी बैंकों में हिस्सा बिक्री जल्द शुरू करेगी सरकार ये खबर आ रही है और हिस्सा बिक्री के लिए कानूनी बदलाव जो जरूरी होंगे वो किया जाएंगे सरकार इसमें हिस्सा बिचना चाहत को लेकर इंदरधनुश वन अब इंदरधनुश टू का प्रोसेस है जहां पर उसको लग रहा है कि विनिवेश करना चाहिए वहाँ पर कर भी रही है सरकार के अभी अनॉंसमेंट भी आ है इस पर्टिकुलर शेयर को कैसे रेट कर रहे हैं आप कि जहां तक सरकार के मुव का सवाल है मेरे क्याल से इट्समें राइट डिरेक्शन ये शायद पांच सार पहले करना चाहिए था बड़ आ थिंग बेटर लेट दन ने वर क्योंकि जहां तक ये PSU इग्जिट्स आइधर मेज़ोरिटी स्टेक और एग्जिट्स कम्प्रिट्ली जहां तक IDBA बैंक का सवाल है मैं कभी भी ये बैंक का बहुत बड़ा फैन रहा नहीं हूं कि ठीके साड़े पंदरा प्रतिशेत आपका ग्रॉस NPS होंगे तो I think I don't know आप शेयरोले सो क्या reward द वो बस दस पॉइंट उपर है अपने मानस कहा भी कि बैंकिंग स्टॉक्स की पार्टिसेपेंट होंगे 8960 तक के लेविल के निफ्टी बैंक पर आपकी स्ट्राडिजी क्या है कि बैंक निफ्टी की जहांत एक बात है बहुत सिंबलर पैटर्स जैसे निफ्टी पर कंस्ट्राडेशन देखा जा रहा है जिस तरह का आउट पर्फॉर्मेंस हमने पिछले करीब दो मत में बैंक निफ्टी में देखा है वैसी मैं उम्मीद करता हूं कि आने वाला जो एक मत होगा महाबर भी हमें आउट पर्फॉर्मेंस देखने को मिलेगा अगर एक टेक्निकल टार्गेट सेट करने होंगे तो बारा हजार नौसो के रहेंगे और मैं समझतों कि अभी भी खरीदारी करने के मौके है उनने जार नौसो के साथ ठीक है आज विदानता के नंबर्स SPIS के दो चीज़ा आप जादा तरह नोटिस करें एक तो इसका अभीटा जो 5879 है वर्स इस बतिस सो चौनतिस करोड़ से यानि कि अभीटा में ओल्मुस्ट डबल आते हो दिखा अकड़ा और इसका एक मुनाफ़ा देखिए आप 412 करोड से 1866 करोड़ आया आपको ऐसा लग देखते हैं विवेक एक बार टेक्निकल चार्ट पर देखें नंबर्स आउट हो चुके हैं शेयर ने ज्यादा रियक्शन तो नहीं दिया अब अगर आता भी है रियक्शन तो किस तरफ का होगा पुल बैक का या फिर फ्रेश शॉटिंग का वेक्श उन पारें आप चलिए मानस एक बार आप देखें बताएं इसका चार्ट नहीं मैं शॉट नहीं जाना चाहूंगा इवन जितने भी मेटल स्टॉक्स हैं हिंडाल को टाटा स्टील या तो विदानता चार्ज पर अच्छे लगते हैं और जरूर हमने हाई लेवल पर थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग देखा है विदानता में बट मैं सबस्तों कि जब तक 240 के उपर स्टॉक टेट कर रहा है तब तक तो बिल्कुल लॉंग ट्रेड ही लेने चाहिए 240 के स्टॉप प्लॉस लगाए उम्मीद करिए कि 260 का जो रेजिस्टेंस पिछले दिनों बना हुआ है वो जल्दी स्टॉक ब्रेक करेगा और जो एक टेकनिकल टार्गेट आता है वो 272 का आता है तो मेरी राय में तो गिरावट पे खरीदारी करनी चाहिए विदानता में इ आर सौट ओफ डिसपॉंटेड की इसमें क्या किया इन्हों ने पहले तो इन्होंने सही जवाब दिया नहीं गोल मॉल जवाब दिया आरपो को माना नहीं और दूसरा एथिकली और फिर मॉरली वो रिस्पॉंसबिलिटी उन्होंने ली नहीं खास का राजीव बंसल के भी म मामले में हमने इसमें खास बात की जो इन्फोसिस के पूर वो सी एफ हो है मोहंदा स्पाई उन्होंने ये कहा कि मैनेजमेंट ने बात मानी ही नहीं जो कुछ कंसरन सी फांडर्स की वो दे शुडव कम क्लीन हमारे सही होगी ब्रिजिश मिश्रा ने उनसे बात की सुनते हैं कॉर्पेट गवर्नेंस की या उनके जो लीडर्स थे वो बड़े अपने आप में बेंचमांग थे तो ये जो बातें उठ रही हैं ये क्या कंसरन पाईदा करने वाली है या कहेंगे कि इन्वेस्टर अक्टिविजम पाईदा हो रहा है जो अच्छा है क्योंकि कॉर्पेट इंडिया में इशुज डिबेट करना है और इसको सुलूशन लाना है एक कंपनी इसमें चेर्मन को निकाल दे गया कोई ये डाउट नहीं कर रहा है कि शेर्वोल इसको हग है चेर्मन निकालने का लेकिन बोर्ड जब निकालती है तो देखना पड़ेगा क्योंकि बोर्ड क बार आ ग année है लेकिन बड़े शेर्वोल से वह पूछाए कि जो आपने किया था वह टीक नहीं था क्योंकि जो आपने किया था CFA को जाने क左े इतना पैसा देने के लिए उसका इनसर एक कंपनी नहीं दे रहा है उनको कहना था कि हमने डिस्क्लोज नहीं किया है जब वह गय ह वो गलत था, हमने तो system किया है वो कह रहे कि इनने, हमने आचा किया यह तो business decision है इसा नहीं करना है, गलती सब में हो सकते, integrity की बात नहीं है यह decision लिया गया सोचा नहीं था, system में नहीं था, तो गलत हो गया, जो कुछ है ठीक करो और आगे जाओ अगे जब situation हो, तो उसके लिए way out क्या हो है, आपके हिसाब से क्या है वो बात सीच करना है, वो देखना पड़ेगा कि क्या है, क्योंकि कोई integrity के बात नहीं कर रहा है वो कह रहे कि आपने gaunless नाम नहीं फॉलो किया, ठीक से करो, और जो कही company का जो assets है, वो personally उसके लिए नहीं करना है नहीं नहीं करना है, और जब कही company बहुत बड़ी standard करती है वो standard से 5% कम हो तो भी बहुत बड़ी बात है अगर कोई company है, बहुत company आपको में standard ही नहीं है, वो कम आते कोई पूटे वाला नहीं है, ठीक है ना बहुत companies हो में, अगर आपके wife को आप पैसा देते हो और उसको trip में लेकर जाते हो कोई पूटे माला नहीं है, लेकिन थोड़े companies में जिसका standard बहुत बड़ाता अगर कुछ हुआ तो लोग पूटे हैं, ठीक है क्योंकि वो तिल्दी से एक परसन भी नहीं आना है यारी डिस्क्लोजर का विजुड़े यह जो बोन ओफ कंटेंशन है, वो दरसल राजीव बंसल के सेवरिंस पैकेज को लेकर ही है, और भले ही कल चेर्मेन ने यह कहा भी हो, आरसे शाहीन ने कि इसके बाद आगे इस तरह की गलती नहीं होगी, but that doesn't undo जो अल्रेडी हो चुका है, अच्छा मेरी एक चुछी समझे कि जो क्लारिफिकेशन आई है, यह मैटर सॉल हो गया या और और बढ़ाएगा, क्योंकि इन्वेस्टर जानना जाता है, आच्छी, आच्छी, I don't think करेगा आने वाले समय में भी, हरी, इंडेक्स पर, नहीं, बिलकुल सहमा तुम्हें, I don't think Infosys, जो 10-15 साल पहले जो कंपनी था, जो इसका एक, you know, market cap में एक impact, I don't think that impact is there any longer, और इसके काफी कारण, and I think this is nothing to do with corporate governance, you know, आप Trump के announcements को लीजिए, उनके visa restrictions को लीजिए, you know, you take the border tax that has been proposed, यह सब ऐसे, you know, events है, जो की एक काफी बड़ा पॉल of uncertainty लाते हैं, over a company like Infosys, तुसरी बहुत, Infosys का जो model है, पुराना model, I think that is undergoing a shift, और जैसे विशाल सिखाने भीकल press conference में पहां कि, their main focus is transformation, और उस पर काम चल रहा है, और it is not a short-term project, it's a long-term project, तो मेरेकाज़ आगले तीन-चार साल तक I don't see Infosys giving any phenomenal returns, और even making a phenomenal impact as far as the market से concerned, इस पिछ आज के जो टॉप लूजर्स हैं, वो all marketing companies हैं, चाहिए अप HPCL देखिए आफि बी-पी-से-ल, HPCL में तो नुकसान करीब 6% का है, और BPCL भी करीब 3% सारह 3% के गिरावट के साथ trade कर रहे है, इस तरहे का 5-6% के cut पे आपको कुछ value बाया दिख रहा है मानस, HPCL, BPCL दोनों में या फिर अभी और लुड़केंगे और तूटेंगे, देखिए एक smart rally हम अलड़ी इन दोनों ही stock में देख चुके थे, HPCL के अगर बात करिए तो अमेरे का से 3 चार हफते में 425 वाला stock 575 तिक चला गया, तो जो आज correction है वो तो बिल्कुल ऐसे correction आते रहेंगे जब भी कोई बड़ी rally देखने को मिलेगी, बट ट्रेंड रिवर्सल के अगर बात करें तो मैं नहीं समझता कि ये ट्रेंड रिवर्सल के sign है, मैं समझता हूँ कि ये केवल एक correction के शुरू होने के sign है और ये correction हो सकता है कि 500 रुपे तक चला जाए क्योंकि 500 रुपे 50 डे मुइंग आवरेज है, तो ऐसी rally के बाद हमें एक ऐसा correction बिल्कुल देखते हो, और ऐसे correction में फिलाल के लिए अगर आपका time frame बड़ा हो, ट्रेडर्स को तो बिल्कुल नहीं है, आपको long ट्रेड लेना च करिए कि वापस हमें करीब 600 और 625 तक के इस तर HPCL में देखने को मिल सकते हैं आने वाले 8-10 बन पे, इस बीच एक बार Reliance Infrastructure का Intraday Chart देखते हैं, counter इस समय साड़े 4% उपर है, यानि करीब 24 रुपे कम हो, यहां पर Reliance Infrastructure का फिलाल 560 पर ये trade कर रहा है, और इन फैक्ट आप अब देखिए, बिच शुरुआत कैसे soft हुई थी और उसके बाद इस समय कैसे Intraday High पर ये counter है, साथी, ADAG Group के बागी stocks को भी अगर आप देखेंगे, तो यहां पर भी move अच्छा है, Reliance Communication करीब 5% उपर है, Reliance Capital Intraday High पर करीब 7-2% उपर है, Reliance Defense, on the contrary, आज तोड़ा soft हुआ है, जब Intraday High जो हिट किया था, वहां से, यूजल असा होता नहीं है, कि मार्केट के अंदर, ठहरा और, ADAG के शेयर्स चल रहे हूं, लेकिन अमानस, Reliance Infra structure पर क्या सला होगी आपकी? अधिकी ये disclosure है कि, BTST में हम लोगों ने Reliance Infra भी पिक किया है, और, मैं समस्तों कि, एक से दो दिनों में, Reliance Infra, 600 रुपे तक के levels को test कर सकता है, तो बिल्कुल खरीदारी करने की सिला रहे हैं, बहुत ही clear breakout और, वहां पर भी, बहुत ही बेहतर volume देखने को मिले हैं, तो यह एक बहुत clear cut clean buy दिखता है, मैं समस्तों कि 540 रुपीज के stop loss लगा है, और कम से कम 600 रुपे तक के target set करके चले, जो कि आने वाले, दो दिनों में, मैं उमीद करता हूँ कि Reliance Infra test करेगा, ठीक है, एक और चीज है Reliance Communication, हरी इस पर आपकी recommendation चाहिए, क्योंकि company का खुझ से बया सिस्टमा शाम टेली से इस करार पूरा हो गया है, जो कि मास तक पूरा हो जाएगा, complete हो जाएगा, और एरसल को जो merger है, वो भी बहुत तीज से आगे बढ़ रहा है, एक लीगल पेज फरस गया था, वो श्यादा पूरी तर से clear हो चुका है, यह जो 70% घट जाएगा debt, यह आप री रेटिंग वाली situation तो हो सकते हैं ना, relance communication में, भले बहुत कुछ रहेगा नहीं हाथ में, लेकिन being as an unlisted company जो भी रहेगा, वो इस valuation पे justified है या फिर ओर उपर आएगा यह जो प्राइस पर कोट करा राजिंग 33-34 का जो current price है, मुझे तो definitely a stock अच्छा valuable दिख रहा है, having सब्सक्राइब करेंगा जैसे, you know, reducing the debt substantially, you know, इनका वो जो tower sale, यह सब कितना time लगेंगे, I think, कहना मुश्किल है, तो I think it could be a slightly long term affair, but जैसे मैंने का 30-34 का जो price है, I think definitely मुझे तो value दिख रहा है, within the telecom space, I think it seems to be one of the more attractive telecom companies. इस पीच आज L&T Finance Holdings पर भी अच्छा मुव है, सुबेस इनफाक्ट होल किया है, इसने यह करीब 5% उपर है, और साथी गुजराच स्टेट पेट्रोनेट इस काउंटर पर 37% कम है, गुजराच स्टेट पेट्रोनेट पर मानस क्या सला है, आपके दोनों ही midcap gainers की list में के ओपर है, देखे, GSPL की जहां तक बात है, हाय टॉप सायर बॉटन बहुत क्लियर दिख रहे हैं, 140 से स्टॉक लगातार हाय टॉप सायर बॉटन बना रहा था, 5-6 टेटिनिक सेशन में स्टॉक ने रेजिस्टेंस फेस करना शुरू किया, 166 के असपास, आज यह रेजिस् तो बिलुकल यहां पर खरीदारी करने की से ला रहाएगी, 163 के स्टॉप नस लगाएं, ठीक है, एक ज़रा 40 का भी चार्ट देखिए, मानस यह भी अल्मूस दिन के उच्छतमस तरों पर है, कुछ रिजल्ट का भी इंपाक्ट इसका अंदर काल्कुलेट हो रहा है, यह 200 पहुंच जाएगा, क्या? एक कोई रीजन समन में आता नहीं है, कि यहां पर ट्रेडिंग करनी चाहिए, आपके पास निवेश है, तो बिलुकल बने रहा है, क्योंकि जो मीडियम ताव आउट लुक है, वो पॉजिटिव है, 200 दिनों के मुईंग आवरेज के ऊपर इस बीच अपलो हॉस्पिटल्स के नंबर्स पर बाचित करने के लिए, हमार साथ मिस्टर कृष्णन अखलेश वरन है, चीफ फिनाशल आफिसर अपलो हॉस्पिटल्स के, जो मुनाफ़ा है कंपनी का, उसमें अच्छा खासा स्पॉर्ट देखने को मिला है, यह रहा है 173 क यह रहा है, जो आखड़ा है मुनाफ़ा है अनुमान से बहतर है, हलाकि रॉप है, और जो अपलान है वो रही है 1680 करोड की, Mr. Krishnan, thanks for joining us, now you know, I think obviously the bottom line is better than expected, but what are the key highlights of the results? I think, you know, thank you for having me, and you know, just quickly if you look at the top line, the top line of the standalone grew by 18% at 1681 crores, and it consolidated, we grew 20% at 1911 crores, if you look at the, you know, the highlights, one of the things which happened, you know, obviously there was the demonetization impact that happened during the quarter, which saw the, you know, the top line actually, people expected that it would be impacted more, but the impact was more around 25%. to 30 crores because of demonetization and the, you know, also the VIP admission that we had in Chennai that caused some disruption in the overall patient flows, you know, because of both of this, there was an overall, you know, impact of 25 to 30 crores on the top line, and which actually resulted in a lower EBITDA by 15 crores, but net net, if you look at our EBITDA growth, it has been quite good at 194 crores, we still were able to give a 5% increase on the EBITDA, the standalone pharmacies grew very well, you know, it grew by 29% for a quarter, and the healthcare services grew by almost around 10%, which is the hospital's business. The important thing is that, you know, the, the standalone pharmacies now, if you look at it, it has a EBITDA margin of 4.5%, and at 4.5%, the return on capital employed is almost around 17% on the standalone pharmacies, which is the nine with our mature hospitals written on capital employed also. Now, we have not been on re-business earlier, I think it's important that you, Ray, your viewers understand that, you know, we have set up almost around 13 new hospitals over the last three years, and 2,423 capacity beds have been added at 2,000 crores of capital employed. All of this, we think, will auger very well over the next two years on our EBITDA margins and our growth, which is, you know, which we should think should get back to the, you know, all of this should get to the 17% return on capital employed in the next five years. Krishna, are you planning to raise at least 200 crores for the next financial year? So, there is, the 200 crores that we have, that you have seen now recently is just a NCD issuance at 7.85% that we have done, 7.8 rather, and that is something that we have done as an NCD issuance recently. But if you look at the CAPEX plans, you know, most of our big CAPEX is behind us now, barring one new, you know, cancer hospital, which we are planning, which is a, you know, international cancer hospital that we are planning in Chennai, with the proton therapy treatment, which is one of the best treatments available in the world. You know, we are not planning any more CAPEX at this point in time in the next two years. Alright, Krishna, thanks for joining us and all the best for coming quarters. Apollo Hospital. Apollo Hospital. This is a good trend. You have been tracking Apollo hospitals and in fact Fortis numbers. What are your views on both of them? Frankly, I don't track Fortis. But Apollo, you are right. I track the stock quite closely. And, you know, they have a very important thing, which the CFO is talking about, that their CAPEX cycle has been running for the past four or five years. I think that has come to an end. So, I know, you know, normally you have seen the hospital business, the stock price tends to be depressed when the capital cycle is on an upswing. And when the capital cycle is finished and the ROE impacts on the ROE, that is when the stock price starts picking up. So, you know, you know, you know, stock price is very interesting. I think that the stock price is very interesting. I think that the capital investments are coming in the stock price. You have seen the market price on the ROE. You know, there are many companies in the middle cap space where there are many companies where there are many strong companies right now. And, the WANKYs is up to уже and up to even up to again. And, it's also happening straight with an increase in total, with an increase in number of 831. So, you know, share share has been running this during 3 days. We're asked, put on the market prices. We're asked, share is running this every day. आज फिर से पूछ रहे हैं कल फिर से चलेगा क्या देगे तीन हपते में 500 से स्टॉक 850 हो गया है तो जो प्रॉफिट है वो प्रोटेक्ट रहे और क्योंकि एक वुलटाइल स्टॉक और यह हो और एक बड़ी रेली देख चुके हैं तो मेरी राय में स्टॉपलोज रिवाइ इस बीच और एक FMCG जाएंट नेसले के नंबर्स रिपोर्ट होने वाले हैं और उमीद क्या है नेसले से यह फिडी मॉनेटाइजेशन का इंपक्ट कितना और कैसा पड़ा है यह बताने के लिए पूजा हमारे साथ मौजूद हैं पूजा बताईए जी जैसा कि आपने का नेसले के जो नतीजे होंगे उस पर नोडबंदी का काफी असर पड़ेगा इसलिए बिखरी में काफी बड़ी रेंज है जिसमें की जांकार बिखरी में बढ़त की उमीद बता रहे हैं कि कुछ-कुछ जांका मांगे चल रहे हैं कि शायद 25-26% की ग्रोथ रहेगी कुछ ज प्राइसेस के बाद जो भी दिकते थी कंपनी के लिए मैगी के फ्रैंट पर वो अल्मूस्ट खतम हो चुकिए और वहां से सपोर्ट मिलेगा क्योंगी काफी सारे नए वेरियर्स भी लांच किये हैं मार्केट में तो उससे एक सपोर्ट मिलने की बात की जा रही है लेकिन दूसरे तरफ कंपनी ने उस पर अड़र्टीजमेंट एक्सपेंसिस भी काफी किये हैं तो वहां पर यह बढ़ातरी देखने को मिलेगी और रॉम मिटेरियल कॉस्ट भी कंपनी के बढ़े हुए रहेंगे तो बढ़े हुए खर्चों की वजज़ से कंपनी के जो मार्जिन रॉम मिटेरियल जो लागत है वो थोड़ी से बड़ी है तो प्रेशर दिखेगा आपको हो सकता है माजर्स पर थोड़ा हरी आप भी शेयर को ट्रैक करते नेसले को पिछले एक तेट साल में इसका काफी एक वालटाइल जर्नी रहा है हमने मैंगी पर बैंद देखा देट साल पहले फिर थी इन थी कंपनी अस कम आड़ अड़ अफिट आप यहां तक मेरा अंडर्स्टैंडिंग ए डी मॉनिटिसेशन का यह फूट प्रोड़क्ट कंपनी स पर ज्यादा असर नहीं किया है मिसाल के तरफ अब दो दिन बिले ब्रिटानिया का रिजल्स देखिए ब्रिटानिय भी एक बहुत ही नीश फूट प्रोड़क्स प्लेयर है लेकिन इन ने टॉप लाइन बॉटम लाइन दोनों पर मार्केट एस्टिमेट्स का ओड़ परफ बात कर लेते हैं कि सरकार इसे लेकर भी तैयारी में है कि किसी तरह जुलाई से रोल आउट किया जाए एंड इन फैक्ट जो अगली बैठाके उसमें हो सकता है कि जी एस्ट का जो मॉडल बिल है उसे मनजूरी मिल जाए अगर ये होता है तो ये एक बड़ा कदम होगा वैस के लिए लेकिन 18 फरवरी को उदेपूर में बैठाक हो रही है जी एस्टी काउंसल की जो की दस भी बैठाक होगी एक्चली लॉजिस्टी कंपरीज पे पूरा असर आ चुका है माना से एक बार आप देख माफ किजा हरी से ही पूछ लेते है क्योंकि फर्डमेंटलिम को जा डिपीज में दो चीजे हैं पहली बात तो यह है कि see everyone estimates that जब भी जी एस्टी लागू होगा तो जितने भी manufacturers है वो अपना पूरा logistics network को revamp करेंगे जिससे logistics companies को फाइदा होगा यह फाइदा कितना होगा extent क्या होगा as of no it is not very clear जो experience बाकी countries में रहे हैं most of these जो logistics company है यह actually multi baggers बने हैं post the implementation of GST उने Malaysia में देखे थे एक बहुत बड़ा example था तो I would believe that यह एक बहुत बड़ा opportunity हो सकता है और जो हमने stock price में run-up देखे है वो तो बहुत छोटा run-up रहा है I would believe that the actual opportunity could be much bigger और एक बड़ GST के actual implementation हो जाएगा तो उसके बाद we will get to see a real you know what I call separation of wheat from the shaft as far as the logistics company is concerned एक बार Tata Motors को देखते हैं Consolidated मुनाफिक आखड़ा जो है वो 112 करोड का है और company की जो कुल बिकरी है वो 67,000 करोड के पार रही है 67,000 करोड मैंने भी देखा था आखड़ा तो उसके पार 67,000 480 करोड कंपनी की बिकरी रही है और जो मुनाफिक आखड़ा है वो रहा है 112 करोड का जो अनुमान था उससे तो बेहत कमजोर है और यह वज़े आप 13 रुपे देखते ही देखते शेर अभी 4 रुपे नीचे था आप 14 रुपे नीचे आ चुका है जो ड्रॉप हुआ है अब जेलार को देखिए जेलार को देखिए एक जो स्कोप ऑफ डिस अपॉइंमेंट है वो जेलार के अबिटा कॉंट्रिबूशन से आया होगा विकोज वहां पर थुड़ा स्लिपेज दिख रहे बरो पूरा ब्रेकप जब आएगा हम आपको बताए के सबतों नीचे लेकिन टाडामोटर्ज के नंबर्गेंट भी थोड़ा टाइम एगा ठीक से डाय से डेक हरे करेगा उसके बाद हो सकता है स्टॉव करें अब करीब 15 नीचे टाटामोटर्ज हरी टाटा मोटर्स फर्स कट अब तक जो आया है नंबर्स का उसे आप कैसे देख रहे है नहीं इन फ्रैंक्ली मेर भीलाड़ सी ए लिटल मोर ग्रैनिलर नंबर्स क्योंकि इन जेलर का कॉंटरपिशन स्पेसिफिक्स तुरह देखना पड़ेगा डोमेस्टिक मार्केट कैसा है मेरा मनन है कि जेलरा है सम कांड आप स्लोडन इन साम अव थे की मार्केट पर कोई इस तो प्राबबली यह कॉर्टर शाय थोड़ा से प्रेशर वर रहेगा थिंग तिंग शुद गेट बैक नॉर्मल नेक्स कॉर्टर बट अगें अभी हमारे पास डेटा ज्यादा नहीं लेकिन अभीटा ही यहाँ पे करीब 13% से घटका सीधा 9% यानि कि जितने एक्सपेक्टेशन से उससे बहुत ज़्यादा डिप आया है और यही अभीटा मार्जन जो JLR का आया है यह अपने आप में डेमेज पहुंचाते हुए शेयर को हाला कि यह नंबर्स तो खैर no doubt कमज जो मार्जन से एक तो हरी ने सही बात कहीं कि थोड़ा सा स्लोडाउन कंपणी ने जेलर में देखा है I think इनके कुछ मॉडल्स रिकॉल भी हुए थे अब यह अगर इनोंने कोई one-off cost factoring की है तो देखना पड़ेगा Sandeep हमार साथ इंफेक्ट नंबर क्रंचिंग के लिए है संदीप फाइन प्रिंट क्या है क्या कह रहे है नंबर से जेलर इनका सबसे बड़ा revenue contributing और profitability contributing factor रहता है और वहां से इस बार अगर आप देखें तो जो मार्जन से हैं वहां पर जरूर इंपक्ट है वो देखने को मुला है अगर आप बिड़ा की बात करें तो 61 क्रोड के आस उसमें भी शायद एक डिप देखने को मुला है डिटेल्स देखने होंगे लेकिन हा शुरूर आप जो आंकडे नजर आ रहे हैं उसके मताबिक जेलर की जो वाल्यूम से है उसके उपर हिट देखने को मुला है और उसके साथ साथ जो उनके margin सा है उसकी उपर भी impact देखने क मुला जिसके वजह से ओवराल देखें तो जो मुनाफ़े में एक बड़ा डिप इस बार देखने को मिला है हो सकता है कि एक वन टाइम लॉस भी इस बार नमबस में हो क्योंकि जाता स्ट्रीट के जो एनलेस्ट है वो करीब थीन हजार कुरूड रूपे के आसपास की जो न पीच अब देखे जो मारजिन हैं अप JLR के भी थेखिये और ऐ कौंसलेटेड मारजिन भी देखिये दोनों में इस अफिर शिपेज मार साथ निपुन मैता जूडे है उन्से बात करते हैं निपुन शुक्रिया हमार साथ इस बाचीट में शामिल रहने के लिए थैंक्स वर ठीक ठाक बट ओर अल्यू नो आप मारूती आफिटाटा मोटर्स परफॉर्मंस इंका जिस तरह का रहा है क्यू थी में आप कैसे समप करेंगे सेनेपॉर्ण देखें मेर अफकॉस टाटा मोटर्स के तो बिजनेस बहुत डुमेस्टिक और ग्लोबल में ध्यान देना पड़ता है और उसे उस दिश्टिश से देखना चाहिए बट ओर अगर ऑटो स्पेस अगर डुमेस्टिक मार्केट्स की देखें तो जिस तरह समने अट लीस्ट डिस एफेक्ट हुए होंगे तो यह हमने देखा नहीं है इसका खास कारण ओविस्ट यही लग रहा है कि जिस तरह से नए प्रॉड़क्ट लॉंचेज हुए हैं जो मीडियम जुटिलिटी वेहिकल्स हैं या एसवीज के नहीं लॉंचेज हुए हैं पैसंजर कार वेहिकल्स के दिसकाउंट हमने यह देखा है कि नए लॉंचेस के वज़ए से इस प्रीमिम में बिके हैं और उसके वज़ए से मार्जिन में भी बहुत ज्यादा इंपक्ट नहीं आया है रहा ग्लोबल बिजनेस का सवाल I think जहां पे भी हमने ग्लोबल बिजनेस पर डिपेंदेंस देख से हम एक gradual uptick देख रहे हैं in terms of growth I think whether it is the truck market or the passenger vehicle market or the two-wheeler market I think gradually it should show an uptick तो मैं global markets में autos में बहुत ज्यादा चिंता नहीं करूँगा लेकिन domestic markets में I think generally देखें तो March quarter अच्छा रहता है और particularly the uncertain quarter that is behind us आशा यही है कि जो जो अगर वायो वाय बेसिस पर comparison करें तो March 16 quarter में जिस तरह से performance रहा था इस वेरी लाइकली देखें मार्च 17 में हम autos में यह बिलकुल performance बीट होते हुए देखें गिवन देखें गिवन देख्ट I think auto space continues to be one of the favorite spaces इस भी सन्फार्मा के बें नंबर्स आ गया है फटावर्ट से आप पहले profit के नंबर नोट करें जो कि उम्मीद से कमजूर है अठारा सो प्लस क्रोड रुपे के आसपास के आने के उम्मीद थी कि नंबर्स आएंगे आए नंबर 1472 क्रोड का तो profitability की जो पहली figure आई है यही कमजूर आई है सन्फार्मा के अंदर भी अब यह भी करीब 1.5% नीचे है इसकी डिस्क्रिप्शन आजेगी लेकिन हाँ टारा मोटर्स को मार्जन ने तो तोड़ा है इसमें कोई दोर आई नहीं है और जो सन्फार्मा के नंबर्स आए है यह भी उम्मीद से कमजूर आए है अभी सिरफ प्रॉफिट का ही आंकड़ा है जो कि उम्मीद से करीब उने 2% नीचे आ चुका है तो दो बैड रिजल्ट्स मार्केट की क्लोजिंग पे मिल गए एक तो टार्टा मोटर्स और दूसरा संफार्मा दोनों ने ही एक तोने मार्जन ने प्रशान किया टार्टा मोटर्स को जो कि ओल्मॉस्ट हाफ आफ हो है अगर आप इनके जेलर मा ने जए यह थोड़ा इंदालान कै सकतें लेकिन आप प्राफिडिबिल्टी ने यह जापे मिल अपर सब परशान किया लेकिन आप देखिए जो कंसेंसस ता स्ट्रीट का कंसेंसस से उससे स्पेशली टार्मोटर्स को आप देखिए इस वे ओफ-मार्क अप उनको देखिए तो मार्जिन उनके देखे, कॉंसल्डेटेड भी देखिये, जेलर के भी देखिये, दोनों ही फ्रेंट में अगर देखे तो दोनों ही फ्रेंट में अगर देखे तो इसी वजह से आप देखिये कि जो DVR है ताटा मोटर्स का वो तीन सो का लेवल ब्रीज करने की तैयारी में इस समय और और ओर्डिनरी स्टॉक जो है वो भी 486 के आसपास, I think there is a payout टाटा मोटर्स पर ने टाटा मोटर्स पर ने टाटा मोटर्स पर ने टाटा मोटर्स पर ने टाटा मोटर्स पर संफार्मा में तो एक पे आउट का अंकड़ा है जिसकी वजह से I think अ अबर्स इस अब डिफिकल्ट तो टेक अ कॉल राइट नाओ बिकॉस अभी देखना होगा कितना स्लिप होता है लेकिन हरी पहले मैं आप से जानना चाहूंगा कि इन दोनों पर ही अब जिस तरह का से लॉफ है, you know, as the numbers are factored in तो यह I think in fact Sun Pharma पर टैक्स का जो आउट गो था वो एक्स टाता मोटर्स क्लिरली ऑफ मार्क ने बिलकुल, I think in Sun Pharma's case, I think we had expectations that pressure आएगा क्योंकि उनका थिक यूज बिसमस तरह प्रेशर है, there is been a pressure on currency translation, Sun Pharma में आप उमीद की जा रहे थी कि there could be some kind of slippages, but Tata Motors, you know, जैसे मैंने का, we knew that there are some problems as far as jailer sales are concerned, पर मुझे यह नहीं मालुम की पर प problem is with the estimates and problem is the performance, but definitely जहां तक मुझे दिखता है, estimates और performance में काफी बड़ा gap है, और आज के मार्केट में इतना बड़ा gap, generally markets के stock के लिए काफी negative होता है। वेक एक बार आप technical ही देखे, क्योंकि Sun Pharma में शायद pullback आ जाए, क्योंकि एक ख़बर आने के बाद इसमें one off है, तो शायद loss अपके figure जो reflect कर रही है, वो actually दिखने ही रहे है, उसमें तोड़ा adjustment है, तो adjusted figure ठीक ठाफ हो सकती है, एक बास Sun Pharma उपर आ सकता है, क्या? जिपी जी अगर overall trend देखे, तो trend bearish ही है, मुझे लगता है अगर उपर भी आता है, तो sell की रमिती दखनी चाहिए, 650 sell के 651 की range में फिर्ट से strong resistance आएगा, नीचे में 630 तक के levels में expect कर रहा हूँ इसमें। चले, इस बीच Sun Pharma के और fine print लेकर संदीप हमार साथ जुड़े हैं, संदीप बताइए। चार गुना के आसपास की बड़त हुई है, 88 क्रूड रूपी के मकाबले, 373 क्रूड रूपी का आसपास का tax का बुक्ता अनुर ने किया है, थोड़ी सी जो इनकी finance cost है, उसमें भी इजाफा देखने को मुला है, तो operationally अगर आप देखें, तो नंबर में कोई भी खराबी नहीं नजर आ रही है, केवल अगर आप देखें, यह थोड़ी सी finance cost में इंक्रीज देखने को मुला है, और tax का जो component है, उसमें exponential इंक्रीज देखने को मुला है, जिस वज़ए से आप देखें, मुनाफ़ा जो है, हमारे नुमान से कम देखने को मुला है, अगर आप tax के figure को adjust करते हैं, तो मुनाफ़ा more or less inline या तो फिर better than expected नजर आएगा, और यही कारण है कि आप देख रहे है कि शेर में low level से recovery देखने को मुली है, तो overall देखा जाए, तो operational नंबस में सनफामा के कोई भी दिक्कत नजर नहीं आ रही, के वह tax का figure है, जिसके वज़ए से मुनाफ़ बिलकुश है, यही वज़े है कि अब सिरफ गिरावट पौने 1% की रहेगी है, पहले सवाद 2% तक तूट गया था, लेकिन इसने अच्छा शाप पूल बैक दिखाया सनफामा ही, लेकिन टाटा मोटरस के नजर प्रॉबलम है, वो जेनुन प्रॉबलम दिख रही है, वो ज से जो बिजनस आएगा, शैर उतनी पेस से ना बढ़े, जिस पेस इन्होंने पिछले तीन साल है, चार साल में इंजुआए किया, कुछ एक्स्क्रूजिव राइट भी इन्होंने इंजुआए किये, क्योंकि में भी शैक पॉलिसी फ्रेमवर्क अब इनको अलाओ ना करे, इनको जबान जाना पड़ेगा, जो सनफार्मा ने अपने नंबर्स में भी दिखाया, आपको लगता है कि अब चैलेंज होगा, ग्रोथ के टरम्स पे, यूएस में इन पर्टिकुलरली, अब बीटा तो बचाना है, प्लस ग्रोथ भी दिखानी है, वो बड़ा चैलेंजिं के लिए, अब चैले, I think, निपुन से संपर्क में थोड़े दिक्कत आ रही है, हम फिर से चलेंगे, लेकिन ये देखिए, स्क्रीन पर ये जो डेटा आप देख रहे हैं, समय ये क्रिटिकल है, निफ्टी के आरली लूजर्स को आप देखिए, पिछले एक गंटे में जो स् आप देखिए, पिछले एक गंटे के जो लूजर्स हैं, तो इसे आप नेट लॉजर्स पर मत देखिएगा, लेकिन पिछले एक गंटे में जो टोटल अनुकसान स्टॉक्स पर हुआ है, उसमें देखिए, टाटा मोटर्स और डीवियर दोनों ही हेविली कॉंटिब्यूट करते हुए, और ये कुछ हद तक डेफिनिटली जो विजबिलिटी है वो खराब करेगा टाटा मोटर्स पर जिस तरह के नंबर्स इसने रिपोर्ट किया है, और कंपनी ने कहा भी है कि स्टैनलोन बेसिस पर अगर आप देखिए, तो मीडियम औन हेवी कमर्शिल वेहिकल का जो सेग्मेंट है, उसमें कंपनी को अच्छा खासा हीट लेना पड़ा है, दी मॉनिटाइजेशन का इंपक्त यहां पर देखने को मिला है, तो वो यहां पर प्लियाउट हुआ है, ना हरी, अगर हम DVR को भी लें इंटो अकाउंट, अब भले ही 300 के नीचे है समेट अना मो जो और टाता मोटर्स का स्टोरी है, वी वह आगा प्रबबली अंडेसें दीचे से लिटल बेटर, यह जो यह जो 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 नो जो यह जो जो दोड़न हुआ है, यह एक टेमपररी वन ओफ अक्टिविटी है, या यह जो एक नो तो पर यह जो प्रेशर का प्रेशल का रह सकत तो पर देखना है और ताटा मोटर्स नीचे इस पिछ गोद्रेज को भी आपको देखना होगा इसके भी नंबर्स है और इसके अंदर में देखा है कि थोड़ा सा प्रेशर तो पड़ता हो दिखा ही है इसके मार्जल्स करीब 9% के आसपास आए है और इस पर आपके करता है कि जो बिसनस सेग्मेंट में उपरेट करता है जो काइंड और ब्रांड इकुटी वो लोग ने बिल्ट किया है वी देफिनिटी लाइक दिस कंपनी आदिंग ओर आल यह सेग्मेंट फोड़ा प्रेशर में आदिंग डिमान डेसिजिन के इंपक्त पड़ा है तो पोट नीचे 8791 के लेवल पर लेकिन यह डेफिनिटली जिसे वो डिमोनिटाइजेशन का स्पीड ब्रेकर कहते हैं वो डेफिनिटली टाटा मोटर्स पर देखने को मिला है कंप्ती ने खुद यह माना है कि डिमोनिटाइजेशन का इंपक्त हुआ है बाकी लूजर्स में ब सपोर्टिंग नहीं तरह मार्केट के लिए ना हमारा मार्केट थोड़ा स्ट्रगल कर भी रहा है नंबर के आसपास देखे करीब तीन लाख पांच हजार करोड के आसपास का अटर नुमर देखने को मिला है कुट एफ बीन बेटर अगर आप इसमें बीएसे का एफनो सब्सक्राइब नहीं है इस समय तो यह थिंक थोड़ी रहेगी मार्केट के लिए ऐसे में कलका ट्रेड भी मुझे लगता है वेसी तरह रहने वाला तो त्यार हो जाए कलका ट्रेड आपको कोई काम हो तो आप स्क्रीन पर सोधा करके आप जले भी जा सकते हैं आपको वाप शेयर पर बेटिंग कर रहे होगी तो इसलिए थोड़ा बने रहे हैं आपको लगातर हम बता रहे हैं कि नंबर्स कैसे रह सकते हैं नेसले के नंबर्स ही अपने देखें जहां पर प्रफिटिबिल्टी थोड़ी बढ़कर रहने वाली है इस बीच कुछ एक और शेयर जहां है डेरिवेटिस का डाटा भी कमजोर हुआ और साथ ही साथ आवरली बेसिस पर भी शेयर टूटे हो दिख रहे हैं एक हीरो मोटो कॉप के अंदर भी करीफ दो परसंट के आस-पास की घिरावत यहां पर देखने को मिल रहे हैं हरी ही हीरो मोटो कॉप एक अत्ती सो के रेट इंपक्त पड़ा था वह काफी हथ तक ज्यादा पड़ा है क्योंकि एक एक एंट्री लेवल प्रोड़क्त है और रूरल प्रोड़क्त भी है काफी हथ तक हिरो हंडा को जी इंक्रेमेंटल डिमांड है वह रूरल अरिया से आते हैं तो इस बीच साधे आट परसंट नीचे टाटा मोटर्स का डीवियर नंबर्स पर बाचित करने के लिए क्विकली हमार साथ अश्मिन बातिल मौझूद हैं अश्मिन वेरे क्विकली सिंस्ट एडिंग इंटो मार्केट क्लोजिंग टाटा मोटर्स इस वे ओफ बाक दो की हाइलाइट्स किया रही है इस रिजल्ट क सबसे पहरे तो हाइलाइट यही रही है कि ब्रेक्सिट की वज़े से जो जी बीबी ग्रेट ब्रिटिश पांड में जो डेप्रिसेशन हुआ है यह कॉर्टन में उसका नतीजा हम साफ साफ देख रहे हैं इसके रिजल्स के ऊपर जिसमें जैलर के जो प्रॉटिबिलिटी म जो काफी नीचे आये हैं मतलब हमें नहीं लगा था कि अलगर हैं लो काफी दराओने लग रहे हैं और हमें तो मतलब हमारा जो टागेट है वहाँ से तो अभी डेसिनेटली कट करना पड़ेगा टागेट हम 600 प्लस के उपर टागेट लेके चल रहे तक लेकिन इसके चलते हमें कुछ देखना होगा कि अभी आगे कैसे नंबर साथ तो थोड़ा अंचार्टर टेरिट्री में ज खासा नुकसान लेकिन 600 का टागेट लेकर ही चल रहे तो वहाँ से अच्छा खासा स्लैड मार्केट क्लोज होने वाला है 17 नीचे निफ्टी 8787 के लेवल पर समय टेट कर रहा है दो बूरी खबरे आगए इस्पेशली टाटा मोटर्स का जो नतीजा था वो मार्केट के एस् बढ़ने वाले काउंटर्स थी उनकी संख्या 500 थी नुकसान वाले काउंटर्स की संख्या 1049 के आसपास तो हर एक बड़त वाले काउंटर के सामने कम से कम दो काउंटर जैसे थी जो की नुकसान के साथ और यह जो नेगटिव रिजल्ट का इंपेक्ट है अब देखे शिव इंपक्त देखने को मिला इसमें C&C Construction, NCL Limited, Pity Lamination, MMTC यह काउंटर ऐसे रहे जहां पर अच्छा मूथ था और सुबह सी ठीक मूथ देखने को मिला था और PSU's को अगर हम देखें जो Buzzing Stocks हैं PSU's की लिस्ट आज काफी लंबी रही चाहे वो STCO, SJVN, JSPL यह कुछ काउंटर रहे जहां पर आज अच्छा रुजान देखने को मिला इस पिछ मेटल स्फियर साज तूट ते हो दिखें इनफेक्ट यह कल भी इरोने उपरिस तरसों अपने आपको कैप कर लिये था आज NMDC विदानता के नंबर्स भी थोड़े से खराब रहे यह भी इंटरे लो पर ही आके क्लोस करते हो दिखरें इसमीट कंपनीज के अंदर भी हमने देखा है कि यह क्लेर कट प्रॉफिट बुगिंग का शिकार यह होती हो दिखरें वैसे भी वेलूइशन को लेकर अब भी कोशन मा कड़ा हुआ है कि सेमिट का प्रिश चलेंगे या फिन यह दिन के निचले इस तरह पर क्लोस करते हुए अड़डएक सेमिट इसमें लीड कर रहा है करीब देट परसन की गरावट के साथ इसके लवा जो मिट कैप के शेयर्स टूटे उसमें दीपक नाइटरेट के अगरें दर हमने एकदम से कमजोरी आते हुँ देखिया जो मार्केट बंद हुआ है वो ठीक 8600 के नीचे कल 8600 के बंद किया था यह चार दिन का आपको मैं से नहीं बता रहा हुए चार दिन में से इकलौता कल का ऐसा दिन था ज्टायू के ऊपर क्लोस किया था नहीं तो हम अब भी हम कैरी करके जाएंगे कि हम 88 के आसपास तो है इससे गूड साइन कि अठाशिजों के ऊपर क्लोस नहीं कर पा रहे हैं चला नहीं पा रहे हैं बजार को इससा बैड साइन और जो इस बजार के अंदर नंबर्स आये हैं टाटा मोटरस नो संफार्मर ने दिये हाला कि इसका भले ही वन ओफ था टेक्स अड्जस्मेंट थी लेकिन नो डाउट ये बजार को थाड़ा सेंटिमेंट तो बिगार के गया है फिर से चिंता खड़ी हो रही है ये एंड है इस अर्निंग सीजन का लेकिन फिर भी चिंता है मार्किट के अंदर कि अगर अर्निंग इस असर ऐसा दिखेगा तो शायद दबाव आ सकता है 3,14,000 क्रोड अब 16,000 क्रोड एडिस्टेट फिगर आई है जो कि अभी आज ट्रेड होते हैं इसमें F&O नोड आउट सबसे ज़्यादा है या थोड़ा सा बिजनस और बढ़ता हो दिख जाएंगे शायर हो सकता है कल 4,000 क् अब सामने 23 तारीक की डेरिविडिक स्पारी आपको आते ही दिखेगी अब हरी आच्छी क्लोजिंग आपको कैसे दिख रही है लास्ट में जाते हैं ते टार्टा मोटर से नोड आउट मूड खराब किया है बजार का शार रही वज़े थी कि इसकी वेटेज भी थी और उस अब आपने उपी उपी तो नहीं कर सकते हैं तो इस वेट और वाच अभी फिलाल तो आइड ओन तिक कोई क्लारिटी मार्केट में दिखाए दे रहा है बिर कुछ चली है है अरी शुक्रिया हमार साथ इस बात्चीक में शामिल होने के लिए निपुन हमार साथ जुड़ों जैसे रहे हैं अब बैंको बरोड़ा को देखिए आज टाटा मोटर्स को देखिए तो सम एक्सटेंशन फार्मा यह डेफिनेटली कुछ था कॉस ऑफ कंसर्ण क्रियेट करता है अस फार इस विजिबिलिटी ऑफ मार्केट इस कंसर्ण अब मेर ट्रडिशनली हरे कॉटर में आप रिजल्ट देखोगे तो इनिशल रिजल्ट बहुत अच्छे आते हैं जो फागें में रिजल्ट आते हैं उनमें जरूर एक मिक्स बैग रिजल्ट आता है अगर माद डिसम्बर कोटर की रिजल्ट देखें तो टू एक्सटेंट there have been a mixed back but in a lot of cases जहां पर आशा थी कि नोटबंदी की वज़े से negative impact आएगा उसमें हमनें impact नहीं देखा है प्टिकुलर्ली autos में देखें टू वीलर्स में देखें या even for that matter building materials में देखें तो जितनी expectation थी कि आएगा top line growth में और margins भी shrink होगा यह हमनें देखा नहीं है तो एक यह one of quarter नहीं है जिसमें इस तरह से fag end पर results ठीक नहीं आते हैं I think the March quarter results will come back to normalization and you'll see markets touching higher levels in anticipation की जो March 18 के जो growth statistics हैं वो उनमें एक जो higher level of growth in comparison to March 17 की आशा है यह बरकरार रहेगा इसमें कोई आशाय की discounting या फिर earnings downgrade हम नहीं देखेंगे चले ने पूर्या शुक्रिया हमार साथ इस बाचीत में शामिल होने के लिए लेकिन आप यह जो Brexit का impact है यह लेवर नहीं इस तरह की दोनों तरीके से play out हो सकता है इस तरह की events बहुत बार आपको एक window of opportunity देवी कि नहीं आपर तो खेर अगले quarter में पता चलेगा फिलाल अंतिम बाजी कोई खत्रम करते है